हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। गाइस, आज हम Directorate of education की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर टू करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। ये worksheet seventh अप्रैल 2021 की है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप एक बात ध्यान से समझें कि जो भी वर्कशीट आपकी अलग से आएगी या कुछ उसमें अलग दिया जाएगा, वही वर्कशीट मैं आपको यहाँ पर करवाऊंगी। उससे पहले वाली वर्कशीट आपको यहाँ पर अवेलेबल होगी। इस जो चैनल है यहाँ पर आपको ईजिली मिल जाएगी। आप सिर्फ वहाँ पर सब्जेक्ट और वर्कशीट नेम और डेट डालेंगे तो आपको वो वर्कशीट मिल जाएगी। और वहाँ पर हर वर्कशीट में सेम लिखा होगा, मतलब कि ये वर्कशीट चाहे पहले अपलोड कर दी गई है, पिछले साल की है, बट ये वर्कशीट सेम है। तो आप वहाँ से ईजिली कोई भी वर्कशीट ले सकते हैं। और जिस भी वर्कशीट में, जैसे कि आज की वर्कशीट में ये इंग्लिश की जो सेकंड वर्कशीट है ये थोड़ा चेंज है, तो ये वर्कशीट मैं आपको करवा रही हूँ, तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। सारी की सारी वर्कशीट आपको ईजिली यहाँ पर मिल जाएगी और जो भी चेंज होगा वो भी आपको ज़रूर करवाया जाएगा। तो आप ईजिली सर्च करके वर्कशीट को देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज की वर्कशीट बहुत आसान है, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले क्या कहा गया, माई फेवरेट्स। यहाँ पर आपको माई फेवरेट्स के बारे में बताना है। तो सबसे पहले है कलर। तो आपका जो भी फेवरेट कलर है आप यहाँ पे लिख देंगे। तो जैसे कि मेरा फेवरेट कलर है रेड, तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ रेड। ठीक है, आपका जो भी फेवरेट कलर हो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। एनिमल, आपका फेवरेट एनिमल क्या है, जो आप जो भी हो आप लिख सकते हैं। जैसे कि मैं लिख देती हूँ डॉग। ठीक है, नेक्स्ट है सीजन। सीजन आपका कौन सा, आपको मौसम कौन सा अच्छा लगता है वो यहाँ पर लिखना है। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ विंटर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए डे, कौन सा डे, संडे, मंडे, ट्यूसडे, जो भी डे आपको अच्छा लगता है वो यहाँ लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ संडे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए फ्लावर, कौन सा फ्लावर आपको पसंद है। तो मुझे पसंद है रोज़, तो जो आपको पसंद हो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद है फ्रूट। फ्रूट में आपको कौन सा पसंद है, मुझे मैंगो बहुत पसंद है, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ मैंगो। तो ये है आपका फर्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही आसान है, कुछ भी दिक्कत नहीं है इसके अंदर। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आइए करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद हम अब हम करते हैं second question, days of the week. हमें यहाँ पे वीक में जो डेज है उनके नेम लिखने हैं। तो सबसे पहले संडे, उसके बाद क्या आता है बेटा बताइए आपको क्या आएगा उसके बाद में, संडे के बाद में मंडे। तो हम यहाँ लिखेंगे Monday, M O N D A Y, Monday. Next Tuesday, उसके बाद वेडनेसडे, तो हम लिखते हैं W E D N E S D A Y, Wednesday. उसके बाद थर्सडे, उसके बाद क्या आता है थर्सडे, तो T H U R S D A Y, Thursday. Thursday के बाद फ्राइडे, और फ्राइडे के बाद लास्ट में क्या आएगा सैटरडे, में यहाँ लिख देती हूँ S A T U R D A Y, तो ये हो जाएगा सैटरडे, ठीक है। तो आपको फर्स्ट क्वेश्चन ये करना है। सेकंड क्वेश्चन आपको डेज जो है उनके नेम लिखने हैं, तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है, name of five fruits. Five fruits के नेम लिखने हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लिखेंगे, जो भी आपको पसंद है वो लिख दीजिएगा यहाँ पे। तो हम लिख देते हैं एप्पल, उसके बाद हम लिख देते हैं मैंगो। आपको अगर और कोई पसंद हो तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। नंबर थर्ड पर हम लिखेंगे बनाना, बनाना। नेक्स्ट फोर नंबर पे, और इसके अलावा आपको क्या पसंद है, चेरीज, तो हम चेरी लिख देते हैं। और इसके अलावा ग्रेप्स, ग्रेप्स पसंद है, मुझे पसंद है, अगर आपको कोई और पसंद है तो बेटा आप यहाँ पे वो भी लिखेंगे, ठीक है। तो ये हो गया ग्रेप्स, ठीक है। ये आपका थर्ड क्वेश्चन हो जाएगा। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्यान से इसे नोट कर लीजिए। अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है, नेक्स्ट में है name of five flower. Five flowers के नेम बताने हैं। तो देखिए कौन कौन से फ्लावर हैं। फर्स्ट पे लिख देते हैं रोज़, ठीक है। सेकंड लिली, हम सेकंड पे क्या लिखते हैं, लिली, ठीक है। थर्ड पे हम क्या लिखते हैं, सनफ्लावर। आप यहाँ पे और कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। थर्ड पर हम क्या लिखते हैं, सनफ्लावर। उसके बाद में फोर्थ पे लोटस और नंबर फिफ्थ पे जैस्मिन, ठीक है। तो ये हमने फाइव जो फ्लावर्स थे वो भी हमने यहाँ पे कर लिए। अब हम करते हैं, ये क्वेश्चन नंबर फोर हो जाएगा। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए क्या कहा गया क्वेश्चन नंबर फाइव में, आइए देखते हैं अब। क्वेश्चन नंबर फाइव में कहा गया name of five vegetables, name of five vegetable. तो आइए करते हैं फाइव वेजिटेबल में। सबसे पहले हम लिख देते हैं कैरेट, सेकंड नंबर पर लिख देते हैं अनियन, आप कुछ भी यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। नंबर थर्ड पर पटेटो, एक सेकंड, एक सेकंड बना, पोटैटो। उसके बाद हम लिख सकते हैं पी, और नेक्स्ट हम लिख सकते हैं रेडिश। कुछ भी वेजिटेबल जो भी आपको पसंद हो वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो बेटा जो आज की वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। मैं एक बार फिर आपको बता देती हूँ कि वर्कशीट आपको सारी वर्कशीट करवाई जाएंगी। जो वर्कशीट पहले से अवेलेबल है वो आप सर्च कर लीजिएगा, और जो भी वर्कशीट नहीं आएगी जिसमें थोड़ा कुछ भी नया होगा वो आपको करवाया जाएगा। तो वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपनी टीचर से चेक करवाइए, और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आप वर्कशीट का टाइटल लिखकर और उसकी डेट डालकर सर्च करेंगे, अगर आपको सेम मिलता है, इसका मतलब कि ये वर्कशीट सेम है। आप चाहे वो पहले अपलोड कर दी गई हो चाहे वो बाद में, वो आपको ईजिली वहाँ से कर लेंगे। तो thank you guys.